ये गंदी सोच आपको कभी भी जिंदगी में कामयाब नहीं होने देगी। ये बात आप लिखकर अपनी जेब में डाल लो। दोस्तों, ऊपर वाला इंसान को कभी-कभी ऐसा मौका देता है कि वो अपनी जिंदगी में कुछ ऐसा कर जाए कि मरने के बाद भी वो हमेशा लोगों के दिलों में जिंदा रहे। लेकिन आज की जनरेशन कर क्या रही है, जब उसको अपने भविष्य बनाना था, वो आज की जनरेशन गंदी फिल्में और हिलाने का काम कर रही है। इसके अलावा उनके पास कोई दूसरा काम ही नहीं है। जब उसको एक स्टूडेंट ऑफ the year का अवार्ड मिलना था, उसको फुर्सत ही नहीं थी गंदी वीडियोस और गंदी मूवीज देखने के अलावा कुछ और दूसरा काम ही नहीं था। जिस एज में एक अच्छे स्टूडेंट बनने की बजाय एक ऐसा स्टूडेंट बन गया जिसको सिर्फ गंदी मूवीज और गंदे फोटोज देखने से फुर्सत ही नहीं है, तो वो अपने भविष्य के बारे में कैसे सोचेगा। जवानी के मजे लेने के चक्कर में अपना फ्यूचर नालियों में बहा दिया। इंसानी शरीर में अगर वायरस घुस जाता है तो उसको बाहर निकाला जा सकता है, सही ट्रीटमेंट के जरिए उसको खत्म भी किया जा सकता है। एक बार अगर आपने कोई भी गंदी वीडियो देख ली या गंदी फोटो देख ली और उसके बाद जो भी आपके दिमाग में विचार जाएगा उसका इलाज पूरी दुनिया में नहीं है आपके अलावा। आप ही चाहें तो सब कुछ ठीक कर सकते हैं, नहीं तो दुनिया में कोई ऐसी दवाई नहीं बनी है जो आपके दिमाग के अंदर विचारों को हटाकर अच्छे विचारों को अंदर डाल सके। अगर ऐसा होता तो दुनिया में जितने भी अच्छे विचार होते, इस दुनिया के सारे अमीर आदमी उन विचारों को खरीद कर अपने बच्चों के दिमाग के अंदर फिट करवा देते। अल्टीमेटली इस गलती का रिजल्ट ये आता है कि पल भर की मजे के लिए, दो मिनट के मजे के लिए आप अपने दिमाग में एक ऐसे विचारों का संगठन कर रहे हो कि आगे चल के ये आपको बहुत ही ज्यादा परेशानी देने वाले हैं। अगर आप अपनी जिंदगी सुधारना चाहते हो और आप भी चाहते हैं कि हिलाना बंद कर दे, गंदी वीडियोस देखना बंद कर दे, तो इस वीडियो को ध्यान से सुनना होगा। उसके बाद ही आपके दिमाग में कुछ ऐसी चीजें आ सकती हैं कि अब आप अपनी जिंदगी को सुधार सकते हैं और गलत चीजें जो आप देखते हैं उनको देखना बंद भी कर सकते हैं। हमारा दिमाग एक तरह का एक स्टोरेज है। अपने दिमाग में कोई भी थॉट स्टोरेज कर सकते हैं। आप सोचते होंगे कि पंद्रह दिन से या सोलह दिन से मैंने कोई भी गंदा काम नहीं किया था, लेकिन लेकिन अचानक से एकदम से मेरे दिमाग में ऐसा क्या ख्याल आया जिसकी वजह से मैंने फिर से गलती कर दी या गंदे विचार की वजह से नाइटफॉल हो गया। देखो भाई, जो विचार आपको आया था ना वो आपने खुद नहीं बनाया था। आपने कभी ना कभी कोई ऐसी फोटो या फिर ऐसी कोई वीडियोस देखी होगी जिसकी वजह से आपके दिमाग में वो विचार आया था। मास्टरबेशन और सेक्स जैसी इस तरह के थॉट को हमारा दिमाग खुद प्रोड्यूस नहीं करता। हमने कहीं ना कहीं ऐसी कोई स्टोरी देखी होगी या ऐसी कोई मूवीज देखी होगी जो थॉट हमारे दिमाग में स्टोरेज हो गया है और अपने आप फिर इस तरह के थॉट हमारे दिमाग में आते रहते हैं। जब एक बच्चा नया नया पैदा होता है तो उस टाइम पे उसके दिमाग में कोई भी अच्छा या बुरा कोई भी थॉट नहीं होता है। जैसे जैसे वो बड़ा होता है और ऑब्जर्व करता है, इस तरह के थॉट उसके दिमाग में जन्म लेने शुरू हो जाते हैं, यानी स्टोर होने शुरू हो जाते हैं। यहाँ तक कि जब हम पैदा होते हैं, भगवान ने हमारे दिमाग में कोई भी ऐसा प्री रिकॉर्डेड मैसेज नहीं छोड़ा है जिसकी वजह से हमें कुछ याद हो। बस से हम ये समझ सकते हैं कि हमारा जो दिमाग है जब हम पैदा होते हैं बिल्कुल कोरे कागज की तरह होता है। जो भी हम बड़े होते रहते हैं और देखते रहते हैं वो हमारे दिमाग में स्टोर होता रहता है और उसी हिसाब से हम अपनी लाइफ को जीते रहते हैं। तो हमारा दिमाग कोई भी थॉट प्रोड्यूस नहीं करता है, बस ये है कि हम जिस माहौल में जीते हैं उसी तरह के थॉट हमारे दिमाग में स्टोर होते रहते हैं, ख्याल, फिर उसी हिसाब से हमें उसके थॉट आते रहते हैं। उसके बाद हमें डिसाइड करना होता है कि हमें सही रास्ते पर जाना है या फिर गलत रास्ते पर जाना है। जिन लोगों को अपनी ज़िंदगी सुधारनी होती है वो सही रास्ते पर चले जाते हैं और जिन लोगों को सिर्फ कुछ सेकंड के मज़े के लिए अपनी ज़िंदगी को बर्बाद करना होता है वो गलत रास्ते पर चले जाते हैं। मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, भले ही आप सालों से मास्टरबेट कर रहे हो या सालों से गंदी वीडियोज़ और गंदे फोटोज़ देख रहे हो और आप इसके एडिक्शन के जाल में फंस चुके हो और आप चाहते हैं कि इससे किसी भी तरह से छुटकारा मिल जाए, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमारा जो दिमाग है वो गलत विचार भी रखता है और सही विचार भी रखता है। हमारा दोस्त भी है और हमारा दुश्मन भी है। तो अब आपको डिसाइड करना है कि आपको कैसे निकलना है। मैं आपको कुछ चीज़ें बताने वाला हूँ, अगर आपने इन चीज़ों का अच्छे से पालन किया तो आप इस जाल से निकल सकते हैं। अपने दिमाग को इस उल्टे सीधे काम इच्छा से बचाने का सबसे आसान रास्ता है हल्की फुल्की एक्सरसाइज करना। सुबह जल्दी उठकर आपको एक्सरसाइज करनी होगी हल्की फुल्की। ऐसा नहीं है कि आपको जिम तोड़ फोड़ के रख देना है, बस आपको हल्की फुल्की एक्सरसाइज करनी है कम से कम चालीस से पैंतालीस मिनट तक। अगर आप उल्टी सीधी वीडियोस बहुत दिनों से देखते हैं और आप उनको छोड़ना चाहते हैं तो जाहिर सी बात है जब भी आपको ख्याल आएगा कि मुझे छोड़ना है तो आपके दिमाग में उल्टे सीधे ख्याल भी आएंगे उन्हीं चीज़ों के बारे में, वापस दोबारा से आपका दिमाग रिकॉल करेगा वही प्लेजर के लिए कि आपको देखना है। तो फिर वहां पे आपको डिसाइड करना है कि आपको देखना है या नहीं देखना है। आराम से बैठ जाइए, शांति से बैठ जाइए, अपना मोबाइल स्विच ऑफ कर दीजिए और फिर अपने विचारों को देखिए। ये प्रैक्टिस आपको दिन में कम से कम एक से दो मिनट तक हर तीन से चार घंटे के बाद करनी है। उसके बाद जैसे जैसे आप अपने विचारों को देखना स्टार्ट कर दोगे, धीरे धीरे आपके विचार पूरी तरह से गायब होने शुरू हो जाएंगे और आप अपने मन पर पूरी तरह से नियंत्रण कर पाएंगे। तो दोस्तों I hope इस वीडियो से आपको काफी कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको इस वीडियो से काफी कुछ सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे बिल्कुल मत जाना। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में इसी चैनल पर बहुत ही जल्द। जब तक के लिए thank you so much, take care and bye bye.